बहुत समय से हमने ये चीज़ देखी है। कई लोग हैं जो कि बधिर हों या सुनने वाले हों या कोई सामाजिक कार्यकर्ता हों, ऐसे बहुत से लोग हैं। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि बधिर लोगों को आगे बढ़ने के लिए, विकास करने के लिए क्या आवश्यक चीज़ है? वो सबसे मददगार चीज़ जो होती है वो होती है किताबों को पढ़ना। किताबों को पढ़ना? लोग कहते हैं किताबें पढ़ो, किताबें पढ़ो, किताबें पढ़ो, ये बहुत ज़रूरी है। ये जीवन में बहुत आगे लेके जा सकते हैं, जिससे कि आपकी अंग्रेज़ी लिखने की क्षमता बढ़ सकती है। उसके लिए आपको किताबें पढ़ना पड़ेगी, जिससे कि आपका ज्ञानवर्धन होगा। ऐसा कई लोग बोलते हैं। ये देखकर बच्चे बहुत प्रोत्साहित होते हैं, फिर जाते हैं, किताबें खरीदते हैं अलग अलग विषयों की, किसी खेल से जुड़ी हुई, इतिहास से जुड़ी हुई, विज्ञान से जुड़ी हुई या अलग अलग फ़िल्म स्टारों की किताबें, खेल से जुड़ी, इस तरह की अलग अलग किताबें लेके आते हैं, जो कि बेसिक रहती हैं। जब बधिर बच्चा तैयारी करने लगता है, एक दिन, दो दिन, फिर उसके बाद उसको ऐसा लगता है कि नहीं हो पाएगा, नहीं समझ में आ रहा है, तो वो बोलते हैं समझ में नहीं आएगा। लोग कहते हैं कि नहीं नहीं, प्रयास करो, प्रयास करो, पढ़ने की कोशिश करो, वाक्यों को पढ़ो, सोचो उनके बारे में, कुछ नहीं समझ में आता है तो डिक्शनरी शब्दकोश में देखें, आप कर सकते हो, आप कर सकते हो। इस तरह के विचार लोग देते हैं और हमें बोलते हैं। चलिए देखते हैं, ठीक है, मालूम है मुझे कि किताबें पढ़ना बहुत ज़रूरी है, लेकिन फिर छोड़ो, कोई पूछेगा तो हाँ हाँ मैंने पढ़ ली, हाँ हाँ मैंने पढ़ ली, हाँ हाँ बिल्कुल पढ़ रहा हूँ, हर दिन पढ़ता हूँ किताबें, बाकी मुझे पता है मुझसे नहीं होगा, छोड़ो। अरे क्या ये बधिर व्यक्ति की गलती है? नहीं, उनको इस चीज़ में समझ नहीं है, वो किताबें नहीं पढ़ पाते हैं, वो सिर्फ देखना देखना, सिर्फ कुछ शब्दों को समझना, पूरे रूप से उसको वो पढ़ के नहीं समझ पाते हैं, इसलिए उसको छोड़ देते हैं। हम्म। लेकिन अगर बच्चों की बात करें तो देखिए इनकी क्या प्रतिक्रिया है। वो कहते हैं कि नहीं, बहुत अच्छी चीज़ है किताबें पढ़ना, तो इससे हमें बहुत मदद मिलती है। अरे ऐसा होता है क्या, तुम्हें समझ में आता है? तो देखिए ज़रा, हेलो, किताबें पढ़ना बहुत ज़रूरी है, चाहे इतिहास की हो, विज्ञान की हो या किसी भी प्रकार की कहानियाँ हों, किताबें हों। उसके अंदर क्यूआर कोड होता है, जिसके अंदर सांकेतिक भाषा के माध्यम से सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं और उसको पढ़ने में बड़ा आनंद आता है और हर एक चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आती है। और हर एक चीज़ जैसे मैं चाहता हूँ कि बच्चे जिस तरह की कठिनाइयाँ आती हैं उनको किताबें पढ़ने में, और यदि घर परिवार वालों से वो पूछते हैं तो उनको साइन लैंग्वेज नहीं आती है। अब क्या करें? अभी सबसे अच्छा साधन है इस किताब में क्यूआर कोड है। उस क्यूआर कोड के माध्यम से वो सांकेतिक भाषा में भी उस कहानी को, किताब को पढ़ सकते हैं स्वतंत्र रूप से। कभी कोई डाउट हो, कोई शंका हो तो उस चीज़ को क्यूआर कोड के माध्यम से देखकर सीख सकते हैं और हर एक चीज़ क्लियर हो जाती है। अब वो किसी पर निर्भर नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद Orjet Foundation को।
देखा आपने? ओह, वाकई कितने अच्छे से इन्होंने समझाया है इस चीज़ को। क्यूआर कोड की सहायता से उस किताब को सांकेतिक भाषा के रूप में भी देख सकते हैं और सीख सकते हैं। सबसे प्रभावशाली चीज़ क्या है? कोई भी बच्चे हैं, बच्चे स्वतंत्र रूप से किताबें पढ़ना शुरू कर सकते हैं। वो किसी की सहायता के लिए निर्भर नहीं है। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो ठीक है, क्यूआर कोड को स्कैन किया, उसके शब्द देखे, उसका सांकेतिक भाषा में अनुवादन देखा और आसानी से उस चीज़ को समझ सकते हैं। ये तो बहुत अच्छी चीज़ है। क्या एक ही बच्चा है? नहीं, आइए और देखते हैं। दोस्त हों, रिश्तेदार हों, वो हमेशा कहते थे कि किताबें पढ़ो, किताबें पढ़ो, बट मैंने जब कोशिश करी लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कोई प्रश्न उत्तर है मुझे समझ में नहीं आ रहा है, बहुत कम आता था, तो मैंने छोड़ दिया। लेकिन Orjet Foundation की जो किताब थी, जब मैंने खोल के देखा तो उसके अंदर क्यूआर कोड था, उसके अंदर सारी चीज़ें थी एक्सेसिबल मोड में। प्रश्न उत्तर हों, सवाल जवाब हों, वो सारी चीज़ें हमें सांकेतिक भाषा के माध्यम से उस पर दिख रही थी, जिससे कि बहुत एक अच्छा प्रभाव पड़ा और हर एक चीज़ मैं समझ सकती हूँ। Thank you Orjet Foundation. वाह, देखा आपने इस बच्चे ने कितनी अच्छी तरीके से बताया कि कोई भी सामान्य ज्ञान के प्रश्न है अगर उनको नहीं समझ में आ रहा है, पर ये चीज़ बहुत प्रभावशाली है इन बच्चों के लिए। लोग कहते तो हैं पर कैसे करें? अब इस किताब के माध्यम से, इस क्यूआर कोड के माध्यम से हर एक चीज़ वो लोग देख सकते हैं और इस चीज़ की बहुत खुशी है। भारतीय सांकेतिक भाषा बहुत ज़रूरी चीज़ है इन सभी के लिए। हेलो, मेरे परिवार में मेरे माता पिता बधिर हैं, मैं बधिर हूँ। हम लोग आराम से बातचीत करते हैं, हर एक चीज़ का आनंद लेते हैं, हर एक चीज़ को समझ सकते हैं, सारी चीज़ें हैं, सारी जानकारी एक दूसरे के साथ साझा करते हैं। पर एक जो बाधा आती थी किताब पढ़ने की, कोई विज्ञान का विषय हो या इतिहास हो या गणित हो, यदि मैं बुक अगर दिखाऊं मेरे माता पिता को तो वो भी उनको नहीं आती, क्योंकि वो खुद बधिर थे और उनकी भी शिक्षा अच्छी नहीं हुई। तो क्या वैसा मेरे साथ भी होगा? नहीं। आज हम देख सकते हैं कि Orjet Foundation ने जो किताब दी है उसका सबसे अच्छा क्या है फ़ायदा, कि अगर हमें कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो उसके नीचे क्यूआर कोड दिया गया है, जिसके अंदर सांकेतिक भाषा के माध्यम से वीडियोज़ हैं, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है और बहुत आराम से हम उस चीज़ को समझ सकते हैं। मेरे माता पिता भी इस चीज़ को देख के समझ सकते हैं। देखा आपने कि इसमें सबसे प्रभावशाली चीज़ क्या है कि अगर बधिर माता पिता हैं, सांकेतिक भाषा का बहुत ज्ञान है और अगर उनका बच्चा भी बधिर है, उनको बहुत खुशी है। पर जब सिखाने की बात आती है तब थोड़ी परेशानियाँ होती हैं, क्योंकि उन्हें खुद जानकारी नहीं है, वो खुद पढ़े नहीं हैं बचपन से। सामान्य ज्ञान हुआ, भाषा हुआ, गणित हुआ, बेसिक बेसिक तो आता है, परंतु पूरी तरह से उसको शिक्षण नहीं दे पाते हैं। उनको बहुत चिंताएं होती थी, जिससे कि उनका आत्मविश्वास कम होने लगता कि हाँ कैसे पढ़ाएंगे। परंतु अब इस किताब के माध्यम से हर एक चीज़ सरल हो गई है, एक्सेसिबल मोड में है, सांकेतिक भाषा के माध्यम से है। इसमें बच्चों के साथ साथ उनके माता पिता भी उसको देखकर समझ सकते हैं और आपस में साझा कर सकते हैं एक दूसरे के साथ। और ये पूरे भारत की बात करें तो बहुत सारे बधिर बच्चे हैं जो कि अपने अपने परिवार के साथ बैठकर इस चीज़ को उपयोग कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा माध्यम है।
देखिए अगली जानकारी। मैंने बहुत बार देखा है, उस चीज़ को देखकर मुझे बहुत दुख होता था कि जो सुनने वाले बच्चे हैं या व्यक्ति हैं वो किताबें पढ़ सकते थे, उन्हें कोई शंका है या डाउट है तो अपने माता पिता से पूछ सकते हैं, वो उनको बोलकर बताते हैं और वो सुनकर समझ जाते हैं उन चीज़ों को। पर यदि बधिर बच्चा है, अगर उसे कोई डाउट है, वो अपने माता पिता से अगर पूछेगा सांकेतिक भाषा के माध्यम से, जिनको लिखना नहीं आता या पढ़ना नहीं आता, तो कैसे करेंगे? यदि किसी परिवारजन से पूछें तो उनको सांकेतिक भाषा नहीं आती। ये देखकर मुझे बहुत दुख होता था। लेकिन Orjet Foundation ने ये जो किताब दी है, इसको मैं आसानी से पढ़ सकती हूँ। इसके अंदर क्यूआर कोड दिया हुआ है और उसके अंदर सांकेतिक भाषा में पूरी कहानियाँ हैं, सामान्य ज्ञान है, अलग अलग विषय हैं। इसको देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा सीखने में और मैंने कोशिश करी सांकेतिक भाषा के माध्यम से देख देख कर, और हर एक चीज़ बिल्कुल वैसी ही है जो किताबों में लिखी है। इससे मैं अपना विकास कर सकती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद Orjet Foundation का। ओह, देखा आपने क्या प्रभावशाली तरीके से इस बच्ची ने समझाया इस चीज़ को कि जो सुनने वाले व्यक्ति हैं अगर उनको नहीं समझ में आता है तो अपने माता पिता से पूछ सकते हैं, वो उनको बोलकर समझा सकते हैं। पर बधिर बच्चे का क्या, हमारा क्या, हम किसको बुलाएं? हम कर सकते हैं, हम किताबें पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर समझ में नहीं आया तो कैसे, हम किससे पूछेंगे? हमारी मदद करने के लिए कोई नहीं है, क्योंकि लोगों को सांकेतिक भाषा नहीं आती। तो ऐसा ना हो, ऐसे ही भारत में बहुत सारे लोग हैं जो कि खाली समय में बैठते हैं, कहीं बाहर नहीं जा पाते हैं, घर के माहौल में रहते हैं, परिवार वाले उनको बाहर नहीं जाने देते हैं, उनको किताबें नहीं पढ़ सकते हैं बच्चे। तो बच्चे क्या करते हैं, फिर मोबाइल की आदत लग जाती है और फिर दिन भर गेम खेलना, वीडियोस बनाना, मस्ती मजाक करना, बस मोबाइल में यही चलता है और उसकी उनकी बुरी आदत लग जाती है। तो ज़्यादा बेहतर है कि ऐसी किताबें उन्हें दें जिसके अंदर सामान्य ज्ञान हो, प्रश्न उत्तर हो, हर एक चीज़ का व्याख्यान हो और भारतीय सांकेतिक भाषा के माध्यम से है तो बहुत सरल है, कोई ज़रूरत नहीं है, वो अपने स्वयं स्वतंत्र रूप से उस चीज़ को पढ़ सकते हैं। वाह, thank you so much इन बच्चों के feedback के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद इन सभी का। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, इस बुक का जो शुल्क है वो एक सौ निन्यानवे रुपये है और पोस्टेज फ्री है पूरे भारत में कहीं भी। सिर्फ आपको एक सौ निन्यानवे रुपये का भुगतान करना है। जो एक सौ निन्यानवे रुपये आप देंगे उसके अंदर गणित, इतिहास, ऐसी अलग अलग किताबें हैं जो कि बच्चों के लिए बहुत लाभदायक है। सिर्फ इसके लिए आपको एक सौ निन्यानवे रुपये का शुल्क देना है। उसके बाद जब बच्चे सीखेंगे, देखेंगे, इन जानकारियों को ग्रहण करेंगे, आगे चल के वो और रीडिंग की स्किल्स उनकी डेवलप होंगी। बाकी टेक्नोलॉजी को अभी हम नहीं उपयोग करेंगे, आने वाले समय में टेक्नोलॉजी भी उपयोगी है, वो मदद करेगी। जैसे अगर बच्चे कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो हम उन्हें किताबें दे दें ताकि वो उन्हें पढ़ें। अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो क्यू आर कोड की सहायता से वो उस चीज़ की मदद करेगा उनको समझने के लिए, अलग अलग विषयों के लिए, अलग अलग आइडियाज़ के लिए। इस तरह से उनका विकास हो सकेगा। तो हम, मैं और हमारी ऑर्जेट की टीम इसके लिए तैयारी कर रही है, इन बच्चों के लिए, इन बच्चों के भविष्य के लिए, उनको ध्यान में रखते हुए।
लेकिन एक सौ निन्यानवे रुपये किस लिए? देखिए, मैं आपको बताता हूँ, ये एक सहयोग राशि है। सहयोग किस लिए? बधिर बच्चे और हमारी टीम तीन साल से मेहनत कर रही है, जूम पर ऑनलाइन क्लासेस पढ़ाती है इन बच्चों को, Orjet Foundation जो है कई सालों से लग रहा है काम करने के लिए, बट इसमें हम किसी प्रकार का शुल्क बच्चों से नहीं लेते हैं, किसी भी प्रकार का। बच्चों की काउंसलिंग, बच्चों के awareness, leadership programme, training programme, ये सारी चीज़ें निःशुल्क चलती हैं इन बच्चों के लिए। हम चाहते हैं इन बच्चों को आगे विकसित होना, हम चाहते हैं भारत में बधिर समुदाय विकसित हो, स्वतंत्र रूप से अपने कार्य कर सके, अपने बिजनेस पर चला सके। तो हमारे जो टीचर्स हैं हम उन्हें सैलरी देने रहते हैं, क्योंकि कोई भी फ्री में तो काम नहीं कर सकता है। अपनी मेहनत करते हैं, अलग-अलग आइडियाज़ लगाते हैं, अलग-अलग बच्चों को नहीं समझ में आता है तो उसके लिए वापस से उनके ऊपर मेहनत करते हैं, सिखाते हैं, तो हमें उन्हें सैलरी देना रहता है। तो ये सहयोग राशि उन सभी के लिए है और हम चाहते हैं कि एक सौ निन्यानवे रुपये का सहयोग आप दें। जो भी पैसा आएगा वो इन सब स्टाफ के लिए, सैलरी के लिए उपयोग में आता है। कभी सी एस आर का पैसा आता है, थोड़ा बहुत आता है, तो उससे हम ऊपर इसके ऊपर खर्चा कर सकते हैं। उदाहरण के लिए जैसे आप में से अगर कोई दानदाता हो, अगर चाहता है, जिसको चाहिए कि आ, कोई बधिर बच्चे हैं तो उनको लगता है कि नहीं, इन बधिर बच्चों को अगर मेरे को कुछ सहायता करनी है अपनी संस्था, अपने एसोसिएशन की तरफ से, तो आप चाहें अगर तो मान के चलिए दस हुए, बीस हुए, जितने भी बच्चे अगर इनके परिवार में कुछ परेशानी है आर्थिक, तो आप उन्हें डोनेशन कर सकते हैं किताबें। आप सौ किताबें खरीद लीजिए, उसका भुगतान कर दीजिए और वो किताबें उन बच्चों को बांट दीजिए। वो आपकी संस्था के नाम की तरफ से आप बांट सकते हैं, आपकी संस्था का भी प्रचार होगा, हमें उसमें कोई परेशानी नहीं है। और Orjet Foundation आपका सहयोग करने के लिए, आपके सहयोग के लिए राज़ी है, आपकी संस्था के लिए हम सहयोग कर सकते हैं, पार्टनरशिप कर सकते हैं, एक दूसरे को सहयोग कर सकते हैं। वो बहुत ज़रूरी है इन बच्चों के भविष्य के लिए, इनकी ज़रूरत के लिए। जैसे ही आप भी, आपकी संस्था है या हमारी संस्था है, इन बच्चों के भविष्य के लिए, इनके उज्जवल भविष्य के लिए कार्य कर रही है, वैसे ही हम इन चीज़ों पे कार्य करेंगे। कैसे संपर्क कर सकते हैं आप देख सकते हैं Orjet Foundation का पता देखा आपने। आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं, उनसे बातचीत कर सकते हैं और फिर वो क्यू आर कोड देंगे या बैंक डिटेल्स आपके साथ साझा करेंगे, जिसके द्वारा कि आप भुगतान कर सकते हैं और वो आपको उसकी जानकारी मैसेज पर दे सकते हैं। मुझे देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
ट्रांसफ़ॉर्मेशन, इसका अर्थ क्या है? बदलाव। बदलाव? कैसा? एक पुराना घर है, उसको तोड़कर जो नई चीज़ बनी, नया घर।